शिक्षा के मंदिर में धरावनी बाते मैडम बनी प्रेत आत्मा मद्यप्रिदेश के खन्वा जिले के मुंदी ब्लॉग की शास्किय कन्या शाला में कुछ दिन पूर्व पदस्त होकर आई एक शिक्षिका जोती सिंग के आने के बाद बच्चे काफी डरे हुए हैं क्योंकि शिक्षा के मंदिर में टीचर ज्यां की बाते नहीं दरावनी और बहकी बहकी बातें बच्चों के सामने करती है वह बच्चों से कहती थी कि मैं एक नागिन हूँ और मैं कुछ भी कर सकती हूँ मुंदि के शास्के कन्या उच्च्चतर माद्यमिक शाला की 420 छात्रा यहां 20 सितंबर को पदस्त हुई शिक्षिका जोती सिंग के बुड़े व्यवार से काफी हट तक परिशान हो गए है वही स्कूल की छात्राओं ने बताया कि शिक्षिका अध्यापन कारे नहीं करती बलकि क्लास रूम में पहुँचकर बहकी बहकी बाते करती है शिक्षिका प्रेत आत्मों की संबंद में डरावनी बाते करती हैं वही कहती है कि मैं एक नागिन के रूप में हूँ शिक्षिका के इस प्रकार के बरताव सिव समूचे स्कूल में दहशत कमागोल है वहीं चात्राएं भी काफी डरी हुई है वहीं चात्राओं ने संस्ता के प्राचारे को लिखे शिकायत तीन दिन पूर्व की थी खनवा जिला शिक्षा अदिकारी से फोन पर इस संबंद में जानकारी चाही गई तो उनसे संपर्क नहीं हो सका वहीं अब देखना होगा कि चिले का शिक्षा विभाग संबंदें शिक्षिकापन क्या कारिवाही करता है खन्वा मद्यप्रदेश से अहमद सिद्धिकी की एक्स्क्रिव से स्पेशल रिपोर्ट जब से आये हैं उस दिन से सी बाते करते कपसे आयो हो विजविस्दाइश है जोती सी हम चौहां आपका परिशे थाए मेरा नाम मोहीनी आदो ही मेरा मेरे में क्लास ड्यॉट मैं पड़ती हूँ जातो बच्चे परसाने बच्चों ने जो शिकार्ट मेरे को किये तिसमें वह यह कब से चल रहता था यह तो इसे कम पंदरा दिन वेज दिन से चल ला है जो मेडम है वो कहां के है यह दिवाल पंदाना से आई है मेडम कब से आई है वो विस तारेक से आई है मेडम कोहन से सिच्चा पढ़ाते हो यह संसुकरत विज्ञान अंग्राज जी पढ़ाते हैं और जो जहां भी खालिक प्रेट हो वहां बेद जाता हूं